शानदार ओहदा, उम्दा काम, एक जबरदस्त रुतबा, एक अनोखी पहचान। आपके पास भी है इन सभी पदों को प्राप्त करने का एक सुनहरा अवसर, जिसमें आपको मिलते हैं सीबीआई, इनकम टैक्स मंत्रालय जैसे बेहद ही शानदार पद।
आप सभी को SSC CGL में 100% सिलेक्शन दिलाने का संकल्प लिए हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए संकल्प बैच, जिसमें आपकी सभी क्लासेस एकदम बेसिक से चल रही हैं। तो बिना देरी किए आज ही ज्वाइन करें SSC maker का संकल्प बैच और दे अपने सपनों को एक नई उड़ान। अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करिए SSC maker ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार साथियों, मैं जोगिंद्र सिंह स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म SSC maker पर। Good afternoon, sorry good evening सभी को, वेरी वेरी गुड इवनिंग। जो बच्चे क्लास के साथ जुड़ गए हैं, एक बार आप सभी जो है इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि और भी जो बच्चे हैं वो क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। याद रखिएगा, ये जो आपकी क्लास है ये चल रही है आपकी सीजीएल के लिए। अगर आप CHSL की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप MTS की तैयारी कर रहे हैं या आप सीपीओ एसआई की तैयारी कर रहे हैं, तो ये जो क्लास है आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्लास बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस क्लास को अच्छे से देखिएगा, इसको अपने एग्जाम तक लेके जाने के लिए पेन पेपर लेकर बैठिए, जो कुछ भी नया मिले उसे लिख लीजिए और जो भी आप लिखें उसे एग्जाम के बाद रिवाइज जरूर कीजिए। जब आप इतना करेंगे तो यकीन मानिए आप इस जो क्लास है इसको अपने एग्जाम तक लेकर जा पाएंगे। ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। ये कुछ कोर्स हैं जो इस समय बैच आ, मतलब ऑनगोइंग है आपके ऐप पर, तो ऐप का लिंक आपके जो चैट बॉक्स है इसमें ऊपर दिया हुआ है, यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यह है आपके सामने पहला प्रश्न, क्वेश्चन को अच्छे से देखिए और बताइए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। रेनू, बासु, मंजू, रूहू, संतोष, रमेश, रेहान, बबली, आरा, स्वागता, हर्षित, मीनाक्षी, बबली, महादेव, अखिलेश, विनोद, रमेश, रवीश, प्रतिभा, सौम्या।
राजू। सारे बच्चों को very very good after sorry good evening. एक बार आप सभी जो है इस क्लास को शेयर और लाइक कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन जो पूछ रहा है, स्वतंत्र भारत की लोकसभा का प्रथम सत्र कब हुआ था? जो लोकसभा है वो सबसे पहले कब गठित हुई थी, कौन सा दिन है जिस दिन से जो है पहला सत्र लोकसभा का चालू हुआ था, वो आपसे पूछ रहा है। तेरह जून उन्नीस सौ बावन, तेरह मई उन्नीस सौ इक्यावन, तेरह जून उन्नीस सौ इक्यावन और तेरह मई उन्नीस सौ बावन। When was the first session of the Lok Sabha of independent India held? वो स्वतंत्र भारत में पहली लोकसभा जो है ये कब गठित हुई थी ये पूछ रहा है। उन्नीस सौ इक्यावन में नहीं हुई है, उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ बावन में तो चुनाव ही हुए, मतलब अगर देखा जाए तो चुनाव कंप्लीट ही उन्नीस सौ बावन में हुए। ठीक, क्या हो जाएगा इसके लिए? तो ये इसके लिए सही जवाब हो जाएगा आपका तेरह मई उन्नीस सौ बावन। ठीक है, राज्यसभा जो है इसका पहला जो सदन है, इसकी जो पहली मीटिंग है स्वतंत्र भारत के बाद, वो किस दिन हुई है वो आपको कमेंट में लिखकर बताना है। लोकसभा के बारे में बात करें तो लोकसभा का गठन जो है वो आपका आर्टिकल इक्यावन के तहत है। राज्यसभा का गठन जो है वो आर्टिकल अस्सी के तहत है। इसी तरह से एक आर्टिकल आपका उन्यासी है जिसमें संसद के गठन की बात की गई है। किसके? संसद जो है इसके गठन की बात की गई है, तो ये याद रखिएगा। इतना याद रखेंगे, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है आपका बसा और चीनी का क्रीमीकरण, अंडे की सफेदी को फेंटना या भारी क्रीम को फेंटना किस प्रकार के किण्वन का उदाहरण है? इनमें से किस प्रकार के किण्वन का उदाहरण होता है ये ये आपसे पूछ रहा है। ठीक, बढ़िया, हम्म, बहुत अच्छे। तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन, ठीक है, हाँ ठीक है, बिल्कुल बहुत अच्छे। हाँ क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा इसके लिए सही जवाब हो जाएगा आपका यांत्रिक किण्वन। क्या कहेंगे इसको? कहा जाएगा आपका यांत्रिक किण्वन, ये याद रखिएगा। ठीक है, आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सबसे प्रसिद्ध शक शासक है जिसने काठियावाड़ में सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया था? रुद्र सिम्हा तृतीय, मौस चरताना और रुद्रदामन प्रथम। Who among the following was the most famous Shaka ruler who renovated the Sudarshan Lake in Kathiawar? Rudra Simha third, ठीक है, आ, मौस चरताना और आपका रुद्रदामन प्रथम। बताओ जरा क्या हो जाएगा।
है ना। पूछ रहा है कि कौन सा शक शासक है जिसने रुद्रदामन में, ओहो, जिसने काठियावाड़ में जो सुदर्शन झील है उसका जीर्णोद्धार कराया है या मरम्मत कराई है। याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका रुद्रदामन प्रथम। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा रुद्रदामन प्रथम, ये याद रखिएगा। एक चीज और जो आपको यहां पर याद रखनी है और वो क्या, वो ये कि जो रुद्रदामन है आ, इससे पहले जो सुदर्शन झील है उसका निर्माण, पहले तो ये देखो सुदर्शन झील जो है इसका निर्माण किसने करवाया, याद रखिएगा इसका निर्माण किया है या करवाया है पुष्यगुप्त ने। किसने? पुष्यगुप्त ने, जो कि राज्यपाल था जो जूनागढ़ या जो आपका ये काठियावाड़ या गुजरात का जो हिस्सा था ना वहां का, ठीक है। किसके समय में? तो याद रखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, ठीक है। इसके बाद जो है इसका जीर्णोद्धार किसने करवाया? तो याद रखिएगा जीर्णोद्धार जो इसका करवाया है अशोक के समय करवाया है, अशोक के राज्यपाल तुषास्प ने। किसने? अशोक के राज्यपाल तुषास्प ने यह करवाया है। इसके अलावा फिर रुद्रदामन प्रथम ने करवाया है, ठीक। और इसके बाद कुमार गुप्त ने करवाया है। किसने? कुमार गुप्त ने करवाया है। ये वो शासक हैं जिन्होंने जो है सुदर्शन झील जो है इसका निर्माण करवाया है। ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। किसका? सुदर्शन झील जो है इसका निर्माण करवाया है, ये आपको याद रखना है। याद रखोगे? किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ, ठीक। किसी को कोई दिक्कत है तो बता सकता है। अगला क्वेश्चन देखें, ठीक। मूल अधिकारों की अवधारणा सर्वप्रथम में मैग्ना कार्टा में अस्तित्व में आई थी। इनमें से किस एक के मैग्ना कार्टा में अस्तित्व में आई थी मौलिक अधिकारों की अवधारणा सबसे पहले? सबसे पहले कहां पर आई है ये आपसे पूछ रहा है। किसके मैग्ना कार्टा में ये आई है? मैग्ना कार्टा होता ना एक तरह से चार्टर आता था, उसमें सबसे पहले बात की गई थी कि कुछ लोग जो हैं, जो नागरिक हैं, उनके कुछ मौलिक अधिकार हैं और उन मौलिक अधिकारों से उन्हें जो है वंचित नहीं किया जाएगा। ये बात सबसे पहले कहां आई है? ठीक, बहुत अच्छे। हाँ नहीं, हमने मौलिक अधिकार जो हैं वो यूएसए से लिए हैं, ये बात अलग है। हमने जो मौलिक अधिकार हैं ये यूएसए से लिए हैं, ये बात अलग है, है ना। लेकिन सबसे पहले जो मैग्ना कार्टा में आया है वो है इंग्लैंड। इंग्लैंड के मैग्ना कार्टा में सबसे पहले इनका उल्लेख हुआ है। लेकिन जो हमने मौलिक अधिकार लिए हैं, मौलिक अधिकार ऐसा थोड़ी है कि इंग्लैंड और यूएसए के अलावा कहीं और भी नहीं है, और भी हैं, लेकिन जो हमारे लिए सुइटेबल थे वो अमेरिका वाले थे, इसलिए हमने अमेरिका से लिए हैं, ठीक है। याद रखिएगा, एक पूछा जाता है भारत का मैग्ना कार्टा किसे कहते हैं?
भारत का जो मैग्ना कार्टा है ये किसे कहते हैं? तो याद रखिएगा ये कहा जाता है आपका आ, मौलिक अधिकारों को। किसको? मौलिक अधिकारों को। इसकी जगह पर आ सकता है आपका भाग तीन को, संविधान के भाग तीन को जो है हम भारत का मैग्ना कार्टा कहते हैं, ये याद रखिएगा। ठीक है, भाग तीन को क्या कहते हैं? भाग तीन को मैग्ना कार्टा कहते हैं। ठीक, इंग्लैंड से हमने अपने संविधान में क्या लिया है? तो याद रखिएगा संसदीय व्यवस्था ली है। क्या ली है? संसदीय व्यवस्था जो है ये हमने ली है, ये याद रखिएगा। इसके अलावा हमने क्या लिया है? तो याद रखिएगा इसके अलावा जो हमने लिया है वो हो जाएगा आपका एकल नागरिकता। क्या लिया है? इसके अलावा जो हमने लिया है वो लिया है हमने एकल नागरिकता, ये याद रखिएगा। इसके अलावा हमने लिया है विधि का शासन। किसका? विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ, है ना, रूल से बढ़ के कोई नहीं। ठीक, ऑस्ट्रेलिया से तो हमने समवर्ती सूची और आपका व्यापार और उपागम जो है वो लिए हैं। यहां से हमने लिया है सशक्त केंद्र के साथ संघ की अवधारणा। मतलब मतलब यह है कि संघ है हमारे पास लेकिन उसमें केंद्र शक्तिशाली है। संघ है हमारा लेकिन उसमें जो केंद्र है वो क्या है? वो शक्तिशाली है, ये याद रखिएगा। ठीक है, यूएसए से तो हमने बहुत कुछ लिया है, जैसे पीआईएल हमने यूएसए से लिया है, है ना। मौलिक अधिकार अभी आपने देखे वो हमने इसी से लिए हैं। इसके अलावा आपके जो सुप्रीम कोर्ट है इसके जज जो हैं वो हमने, मतलब सुप्रीम कोर्ट की एक तरह से देखा जाए तो आ, स्वतंत्रता, फ्रीडम, इंडिपेंडेंस, वो मतलब इंडिपेंडेंट जुडिशरी, ये हमने यूएसए से लिया है। राष्ट्रपति का पद हमने यूएसए से लिया है। ठीक है, इस तरह की चीजें जो है वो हमने यूएसए से ली हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है, इसके अलावा अगर बात करें सत्ता के अंतिम हस्तांतरण पर चर्चा करने के लिए cabinet mission fill in the blanks में भारत आया था। The cabinet mission came to India in fill in the blanks to discuss the final transfer of power. पूछ रहा है जो फाइनल ट्रांसफर ऑफ पावर है ये आ, मतलब पूरी तरह से जो पावर है वो भारत को सौंपनी है। इस बात के लिए एक कैबिनेट मिशन है जो भारत आया था, और वो जो कैबिनेट मिशन है वो भारत कब आया था ये आपको बताना है। उस मिशन के आने के बाद ही जो है भारत में संविधान सभा का गठन हुआ था। क्या हुआ था? संविधान सभा का गठन हुआ था, ये याद रखिएगा। संविधान सभा की पहली मीटिंग जो है ये कब हुई है? ये हुई है 9 दिसंबर 1946 को। ठीक है, सेकंड मीटिंग की अगर बात की जाए, जो सेकंड मीटिंग है ये कब हुई है? ये हुई है 11 दिसंबर 1946। पहली पढ़ी, दूसरी पढ़ने की क्या जरूरत थी? याद रखना इसमें जो अध्यक्ष चुने गए थे वो अस्थाई थे, इसमें जो अध्यक्ष चुने गए थे वो स्थायी थे, है ना। इसकी जो लास्ट मीटिंग है वो कब की है? तो याद रखिएगा इसकी जो लास्ट मीटिंग है ये हो जाएगा आपका 24 जनवरी 1950, ठीक है। इसमें टोटल सेशन या टोटल सत्र कितने थे? तो याद रखिएगा टोटल सत्र हैं इसके 11। कितने? टोटल सत्र जो हैं ये हो जाएगा 11, तो ये याद रखिएगा। ये बात समझ में आई? टोटल सत्र कितने? टोटल सत्र 11। तो कैबिनेट मिशन कब आया? ये आया 1946 में। इसने संविधान बना कब दिया था? तो संविधान बन गया था आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। और यही वजह है कि 26 नवंबर को हम क्या बनाते हैं? इसको हम बनाते हैं संविधान दिवस के रूप में। किसके रूप में? संविधान दिवस के रूप में जो है इसे मनाया जाता है, ये याद रखिएगा। आगे, भारतीय मानसून की बंगाल की खाड़ी की शाखा और अरब सागर की शाखा का विलय कहां पर होता है? कहां पर ये दोनों एक दूसरे से मिल जाती हैं वो पूछ रहा है। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है, जैसे मान लो ये है अपना भारत, ठीक है, यहां से जो है मानसून आता है, ठीक है। मानसून जो है एक तो ये चलता है यहां से घूमता हुआ इस तरह से, ठीक है, एक मानसून मतलब मानसून ही है और एक हवा है, क्योंकि ये इस तरह से जो है भारत में एंटर करती है, तो एक अरब सागर से उठती हुई यहां से एंटर करती है, एक इधर से आ रही है और एक यहां से एंटर करती है, और ये इस जगह पर जो है एक दूसरे से मिल जाती हैं। ये जगह कौन सी है जहां ये एक दूसरे से आकर टकराती हैं, वो जगह पूछ रहा है। भारतीय संविधान की बंगाल की खाड़ी की शाखा और अरब शाखा का जो विलय है ये कहाँ होता है? गंगा के मैदान के उत्तर पश्चिमी भाग में, कोरोमंडल तट पर, दक्कन के पठार के उत्तर में और दक्षिणी प्रायद्वीपीय भाग में। Where does the Bay of Bengal branch and Arabian Sea branch of the Indian monsoon merge? North western part of Ganga plain, Coromandel coast, north of Deccan plateau और सदर्न पेनिनसुलर पार्ट। बताओ जरा क्या हो जाएगा इसके लिए सही जवाब क्या होगा, ये आपको बताना है। ठीक, हाँ, दक्कन प्लेट्यू का कोई मतलब ही नहीं बनता, मैंने पूरा मैप करके दिखाया ना, तो मैप से ही समझ जाते हैं कहाँ हो जाएगा। मैप से हो जाएगा आपका गंगा के मैदान के उत्तर पश्चिमी भाग में, गंगा के मैदान के उत्तर पश्चिमी भाग में, ये याद रखिएगा, ठीक है। गंगा के मैदान के कहां पर? उत्तर पश्चिमी भाग में, ये याद रखिएगा, ठीक। आगे देखो, क्वेश्चन है आपका, आंशिक रूप से पिघली हुई उत्तरी मेंटल सामग्री जिसे फिल इन द ब्लैंक्स कहा जाता है, स्थल मंडल के नीचे एक यांत्रिक रूप से कमजोर परत होती है जो कम भूकंपीय तरंग वेग और उच्च छीड़न की विशेषता को दर्शाती है। इसे क्या कहेंगे? चुंबक मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल या दुर्बल मंडल। Partially molten upper mantle material called fill in the blanks is a mechanically mechanically weak layer beneath the lithosphere which is characterized by low seismic wave velocity and high attenuation. बताओ जरा क्या हो जाएगा इसका सही जवाब। इसका अर्थ क्या है, क्या ये कहना चाह रहा है, ये क्या कहना चाह रहा है? जैसे मान लो ये पृथ्वी है, ठीक है, ये है कोर, ये है मेंटल और ये है क्रस्ट। मेंटल भी दो में है, एक है लोअर और एक है अपर मेंटल। अपर मेंटल का ये वाला जो हिस्सा है ना, ये है ना, ये कम, मतलब एक तरह से देखा जाए तो आंशिक रूप से आधा पिघला है आधा नहीं पिघला है ना, और ये इस क्रस्ट के साथ जो है ये यहां पर कहीं दबा हुआ है। तो ये वाला जो हिस्सा है ना, जो कुछ हिस्सा पिघला हुआ है कुछ जो है पिघला हुआ नहीं है, इस हिस्से को क्या कहते हैं ये पूछ रहा है। चुंबक मंडल कहेंगे, समताप मंडल कहेंगे, मध्य मंडल कहेंगे या आपका दुर्बल मंडल कहेंगे। देखो ये दोनों जो हैं ये वायुमंडल की जो परतें हैं उससे संबंधित है। क्या है? वायुमंडल की जो परतें हैं इससे ये संबंधित है, ये याद रखिएगा। चुंबक मंडल के बारे में मैं बात करूं तो चुंबक मंडल का जो आपने पढ़ा होगा जब इंटीरियर ऑफ द अर्थ पढ़ा होगा, उसमें ऐसा कुछ है ही नहीं। इंटीरियर ऑफ द अर्थ में ऐसा कुछ है ही नहीं। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा आपका दुर्बल मंडल या एथनोस्फीयर। इसे क्या कहते हैं? इसे कहा जाता है आपका एथनोस्फीयर। क्या बोलेंगे? इसे कहेंगे आपका एथनोस्फीयर, ये याद रखिएगा। बात समझ में आ गई? ठीक, बात समझ में आ गई या नहीं? ठीक है। खेलो इंडिया शीतकालीन खेलों की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? In which year were Khelo India winter games started? जो खेलो इंडिया शीतकालीन खेल हैं इनकी शुरुआत कब से हुई है वो आपसे पूछ रहा है। बताओ जरा इनकी शुरुआत कब से हुई है? 2018 से हुई है, 19 से हुई है, 22 से हुई है या 20 से हुई है? कब हुई है? ठीक, सीजीएल के हैं और कठिन तो नहीं है, कुछ क्वेश्चन एक आध दो क्वेश्चन का तो कठिन होंगे। अब मैं बिल्कुल सरल क्वेश्चन भी ले आऊंगा तो भी दिक्कत है ना, फिर आपको ऐसा लगेगा कि अरे यही है तो ये तो मैं कर लूंगा, है ना, फिर पढ़ने में तुम कर दोगे ढील और तुम पढ़ोगे नहीं ठीक से, जो दिक्कत वाली बात है, है ना, वो चीज है।
ठीक, कब से? तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका 2020, है ना। कब से? 2020 से, ये याद रखिएगा। गिरा नहीं है भाई। आगे देखो, कंबाला महोत्सव फिल इन द ब्लैंक्स राज्य के कृषक समुदाय द्वारा आयोजित किया जाता है। इनमें से कौन सा कृषक समुदाय है, किसान समुदाय है जिसके द्वारा जो है कंबाला महोत्सव जो है ये आयोजित किया जाता है, है ना। आ, किस राज्य के? आ, Himachal Pradesh, Rajasthan, Karnataka, Madhya Pradesh. Kambala festival is organised by the farming communities of state. Himachal Pradesh, Rajasthan, Karnataka और मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा वो आपको बताना है। ठीक, इतना टाइम नहीं है बच्चे। हम्म, इजी होता है, मोस्टली क्वेश्चन इजी ही होता है, पर एक आध क्वेश्चन आपका डिफिकल्ट भी होता है और होना भी चाहिए, है ना। थोड़ा बहुत तो कठिनाई होनी ही चाहिए, वरना फिर तो दिक्कत हो जाएगी ना, कैसे पढ़ोगे तुम उसे, है कि नहीं। आगे देखें, कंबाला महोत्सव जो है वो इनमें से किस राज्य का है जरा बताओ। ठीक है, ऑप्शन सी, हम्म, क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा कर्नाटक, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका कर्नाटक, ये आपको याद रखना है। कमेंट में मुझे लिखकर बताओ एक बार, जो कर्नाटक है इसका कोई लोक नृत्य अगर आपको पता हो, कर्नाटक का कोई लोक नृत्य अगर आपको पता हो, यक्षगान, बहुत अच्छे। यक्षगान के अलावा और कोई है? यक्षगान के अलावा कोई और अगर है तो बताओ। ठीक, आगे देखो, रिकी केज ने निम्नलिखित में से किस श्रेणी के तहत अपना तीसरा ग्रैमी जीता था? रिकी केज जो है उन्होंने इनमें से किस एक के तहत, मतलब इनमें से कौन सी एक एल्बम जो भी है उसके तहत अपना तीसरा ग्रैमी जीता था, वो बताना। हाँ सही है, ठीक। हम्म, क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा ये हो जाएगा बेस्ट इमर्सिव ऑडियो एल्बम। क्या हो जाएगा? बेस्ट इमर्सिव ऑडियो एल्बम, ये याद रखिएगा। ठीक है, समझ गए। कथकली केरल का है, कर्नाटक का कब से हुआ? और मैंने लोक नृत्य पूछा, शास्त्रीय नृत्य नहीं पूछा, मैंने पूछा लोक नृत्य, है ना।
हम्म सही, मैंने महोत्सव भी नहीं पूछा। आगे देखो, कृषि क्षेत्र इनमें से किस एक का हिस्सा है? जो कृषि क्षेत्र है वो इनमें से किस एक का हिस्सा है वो आपको बताना है, है ना। तृतीयक क्षेत्र, चतुर्थक, प्राथमिक, द्वितीयक। Agriculture sector is a part of tertiary sector, quaternary region, sector या रीजन कह लो, प्राइमरी सेक्टर और सेकेंडरी सेक्टर, किस सेक्टर का पार्ट है ये आपको बताना है। अर्थव्यवस्था के अलग अलग पार्ट हैं, है ना, जैसे प्राथमिक हो गया, द्वितीयक, तृतीयक, चतुर्थक और पंचक, इस तरह से, है ना। आपके लिए इंपॉर्टेंट है तीन, क्योंकि वहीं से क्वेश्चन पूछता है, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक से। प्राथमिक क्षेत्र जो है उसमें क्या आता है? प्राथमिक क्षेत्र में जहां आप जो है, जो भी आप उपज है, कच्चा माल जो है वो प्रकृति से प्राप्त करते हैं। किससे? प्रकृति से। जहां आप ये सब चीजें प्राप्त करते हैं उसको क्या कहते हैं? उसको कहा जाता है आपका आ, प्राथमिक क्षेत्र, है ना। जहां आप प्रकृति से डायरेक्ट कोई चीज प्राप्त करते हैं उसे बोलते हैं आपका प्राथमिक क्षेत्र, ये याद रखिएगा। द्वितीयक क्षेत्र किसे कहते हैं? मतलब जहां पर आप कुछ नया बनाते हैं और उसके लिए जो है आप प्राथमिक क्षेत्र से प्राप्त की गई वस्तुओं का इस्तेमाल करते हैं, वो हो जाता है आपका द्वितीयक क्षेत्र। क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा द्वितीयक क्षेत्र। अगर तृतीयक क्षेत्र के बारे में मैं बात करूं तो जो तृतीयक क्षेत्र है वहां पर आप अपनी सेवाएं प्रदान करते हैं। जैसे आप कहीं अगर जॉब कर रहे हैं, है ना, तो वो क्या है, वो आप सेवा प्रदान कर रहे हैं अपनी, तो वो जो सेवाएं हैं वो आपकी तृतीयक क्षेत्र में आती हैं। यहां बात कर रहे हैं हम कृषि, तो कृषि में जो कुछ भी हम प्रदान करते हैं या प्राप्त करते हैं वो हम प्राथमिक क्षेत्र में काउंट करते हैं। चाहे कृषि हो गया, चाहे मत्स्य हो गया, चाहे खनन हो गया, है ना, मत्स्य पालन हो गया, खनन आ, खनन वगैरह हो गया आपका, या कृषि हो गई आपकी, ये सभी आपके प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं। किसमें आते हैं? प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं, ये याद रखिएगा। एक ऐसे जीव की पहचान कीजिए जिसमें सुपरिभाषित पेशीय ग्रसनी हो। टीनोप्लाना, गोरगोनिया, एडेस, एडेमसिया और Ascaris. Identify an organism which has a well defined muscular pharynx. बताओ जरा, है ना, कौन सा एक है जिसमें सुभा परिभाषित पेशीय ग्रसनी है, इनमें से किस एक में है, है ना। तो टीनोप्लाना में, गोरगोनिया में, एडेसिया में और एस्केरिस में, किसमें है? तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका एस्केरिस में, ठीक है। आगे देखो, निम्नलिखित में से कौन सी खिलाड़ी भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर है? पूछ रहा है इनमें से कौन सी खिलाड़ी है जो भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर है। Who who sorry which of the following player in the twenty third women grand master of India? तेईसवीं महिला, मतलब तेईसवीं ग्रैंड मास्टर है और महिला है, नाम क्या है? सुब्बा रामन विजय लक्ष्मी, है ना, आ, भक्ति कुलकर्णी, ईशा करवड़े और प्रियंका नोटंकी, है ना। बताओ जरा क्या हो जाएगा। हम्म बढ़िया, हम्म ठीक। तेईसवीं, हम्म ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका प्रियंका नोटंकी। क्या हो जाएगा? प्रियंका नोटंकी, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे, भारतीय सॉरी शास्त्रीय भारतीय संगीत पर फारसी में सर्वाधिक पुस्तकें किसके शासनकाल में लिखी गई? जो शास्त्रीय भारतीय संगीत है उस पर जो पुस्तकें हैं वो किसके शासनकाल में लिखी गई? Aurangzeb, Shahjahan, Jahangir, Akbar. During whose reign most of the books on classical Indian music in Persian were written. बताओ जरा क्या हो जाएगा? किसके शासनकाल में संगीत पर सबसे ज्यादा किताबें लिखी गई हैं? हम्म सही, ठीक है, बहुत अच्छे। किसके समय में? तो याद रखिएगा ये लिखी गई है औरंगजेब के समय में। सबसे अधिक किसके समय में लिखी गई है? सबसे अधिक लिखी गई है ये औरंगजेब के समय में। याद रखना जो औरंगजेब है इसके समय पर संगीत पर प्रतिबंध था। क्या था? इसके समय पर जो संगीत है इस पर इसने प्रतिबंध लगाया था, ये याद रखिएगा। हालांकि याद रखना ये बीड़ा बजाने में माहिर था, जो औरंगजेब है ये निपुण था बीड़ा बजाने में, ये याद रखिएगा, ठीक। इसके अलावा एक चीज और याद रखिएगा, इसका घोषित उद्देश्य था दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम में बदलना, ठीक। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि गैर मुस्लिम देश को मुस्लिम देश में कन्वर्ट करना इसका घोषित उद्देश्य था, एक ये याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा आपको एक चीज और याद रखनी है, 1658 से सेवनटीन सेवन तक जो है ये गद्दी पर रहा है, ये आपको याद रखना है। सबसे लंबे समय तक अगर कोई गद्दी पर रहा है तो वो यही रहा है, है ना। सबसे लंबे समय तक गद्दी पर रहा है तो यही रहा है, इससे कुछ दो चार महीने कम जो है वो रहा होगा अकबर, ठीक। तो सबसे ज्यादा गद्दी पर रहने वाला मुगल शासक औरंगजेब, औरंगजेब के बाद नाम आता है अकबर का, तो ये याद रखिएगा। याद रखिएगा जो औरंगजेब है इसके समय में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे।
जितने भी राजा आ, मुगल शासक रहे हैं उनमें सर्वाधिक हिंदू सेनापति इसी के समय में रहे हैं, ये भी आपको याद रखना है। किसके समय में? औरंगजेब के। एक बात और बताओ, जो औरंगजेब है इसकी जो कब्र है या ये कहूं इसका जो मकबरा है वो कहां पर है? क्या कब हुआ, क्या कब हुआ ये बताओ। ठीक, यही तो अजीब बात है। ठीक, याद रखना औरंगजेब ने जो है दिल्ली की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। दिल्ली की जो मोती मस्जिद है इसका निर्माण इसी ने करवाया था। इसके अलावा याद रखिएगा इसने जो है आ, इसी के समय में बना था काला ताजमहल, जिसे हम काला ताजमहल या ताजमहल की फूहड़ नकल कहते हैं। कहां पर है ये ताजमहल की फूहड़ फूहड़ नकल या काला ताजमहल, ये आपको बताना। बताओ जरा क्या हो जाएगा। ठीक, हाँ, अगला क्वेश्चन देखो, ध्यान से सुनो। मणिपुर के महाराज ने मणिपुर नृत्य को पुनर्जीवित करने के लिए हंजावा की उपाधि किसे दी थी? Bipin Singh, Darshan Jhaveri, Kalawati Devi, Charu Malhar. To whom did the Maharaja of Manipur give the title of Hanjaba to receive Manipur dance? जो मणिपुर नृत्य है इसको पुनर्जीवित करने के लिए हंजावा उपाधि जो है इनमें से किस एक मणिपुरी नर्तक को दी गई है वो पूछ रहा है, बताओ जरा। हम्म हम्म ठीक, औरंगाबाद में है वो, बीबी का मकबरा बोलते हैं उसको, ठीक है। हाँ, इसके लिए सही जवाब हो जाएगा बिपिन सिंह। क्या हो जाएगा? इसके लिए सही जवाब हो जाएगा बिपिन सिंह, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलो आगे देखें, निम्नलिखित में से कौन से राज्य गरीब कल्याण रोजगार अभियान का हिस्सा है? मध्य प्रदेश और गुजरात, हरियाणा और बिहार, असम और पश्चिम बंगाल, बिहार और Madhya Pradesh. Which of the following states are part of the Garib Kalyan Rozgar Abhiyan? Madhya Pradesh and Gujarat, Haryana और बिहार, असम और वेस्ट बंगाल, बिहार और मध्य प्रदेश। बताओ जरा क्या हो जाएगा।
ठीक है ना, क्या हो जाएगा? तो याद रखना आ, कौन से राज्य गरीब कल्याण रोजगार अभियान का हिस्सा हैं इनमें से, तो याद रखिएगा ये हो जाएंगे बिहार और मध्य प्रदेश। कौन हो जाएंगे? ये हो जाएंगे बिहार और मध्य प्रदेश, ये दोनों, ये याद रखिएगा। ठीक है, आगे देखो, भारत में पहली रेल लाइन अठारह सौ तिरपन में यहां से यहां तक शुरू की गई। कहां से कहां तक चली थी? 1853 में सबसे पहली रेल लाइन किसने चलाई थी? तो याद रखिएगा इंडियन पेनिनसुला करके एक कंपनी थी, है ना, इसके द्वारा सबसे पहले ये चलाई गई थी, ये याद रखिएगा। ठीक है, 1953 में चली थी। चली किसके समय में थी? चली थी डलहौजी के समय में। किसके समय में? डलहौजी के समय में चली थी, ये याद रखना। जो डलहौजी है इसके बारे में एक चीज और जो आपको याद रखनी है, और वो क्या, वो ये कि जो डलहौजी है इसी के समय में प्रारंभ हुई थी तार व्यवस्था, है ना। कौन सी तार व्यवस्था? 1854 के समथिंग में ये चली थी। और पहली तार व्यवस्था जो है ये आगरा से कोलकाता के लिए थी। कहाँ थी? आगरा से कोलकाता के लिए जो है पहली ये आ, तार व्यवस्था थी, ये याद रखिएगा। ठीक, चलो बढ़िया। ठीक है, इसके लिए सही जवाब क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका बॉम्बे से थाने। कहां चली थी? ये चली थी बॉम्बे से थाने, ये याद रखिएगा। ठीक, आगे छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन फिल इन the blanks द्वारा किया गया था। Karnataka, Haryana, Gujarat, Maharashtra. The thirty six national games were organised by, बताओ छत्तीस में जो राष्ट्रीय खेल हैं इनका आयोजन इनमें से किसके द्वारा किया गया है, वो पूछ रहा है। बताओ जरा किसके द्वारा किया गया है। मुंबई से थाने लगभग चौंतीस किलोमीटर के समथिंग चली थी। हाँ सिबी, हाँ बढ़िया, थर्टी फोर किलोमीटर के समथिंग ये चली थी, तो ये याद रखिएगा। हाँ क्वेश्चन बताओ, क्या क्वेश्चन है, क्वेश्चन भी पूछो। हम्म है ना, ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा गुजरात। ये 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है, है ना, 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है, ये याद रखिएगा। 38 उत्तराखंड, 37 गोवा, गुड, बहुत बढ़िया।
बहुत अच्छे। आगे देखो, राष्ट्रीय जलमार्ग अधिनियम 2016 के अंतर्गत कितने अंतर्देशीय जलमार्गों को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया? कितने अंतर्देशीय मतलब जो देश के अंदर ही जो जलमार्ग हैं उनको, जो देश के अंदर जलमार्ग हैं उन्हीं को जो है आ, राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। टोटल कितने? How many inland waterways have been declared as national waterways under the National Waterways Act 2016? बताओ जरा क्या हो जाएगा, टोटल कितने? ठीक, टोटल कितने किए गए ये बताना है। इतना भयंकर सवाल नहीं पूछना था ना। हम्म, ठीक, क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका 111। कितने? ये हो जाएगा आपका 111, ये याद रखिएगा। ठीक, आगे देखो, अरविंद प्रजापति, एक तो तुम क्वेश्चन के आंसर ठीक नहीं दे रहे, मान लो जो भी है, है ना, अगर कोई एक्स्ट्रा फैक्ट बता भी रहा है तो तुमको उसमें प्रॉब्लम हो रही है। सबको पता है, तुमको तो मुझे लगता नहीं है कि पता था, अगर पता था तो तुमने बताया क्यों नहीं, है ना। अगर तुम उसी मुद्दे पे बात कर रहे हो और मैं सही समझ रहा हूं तो, है ना। ठीक, आगे देखो, पूछ रहा है आईयूपीएसी नामकरण संकेतन के अनुसार आवर्त सारणी में किस परमाणु क्रमांक वाले तत्व को सिबोर्गियम नाम दिया गया है? इनमें से किस आ, जो तत्व है उसको सिबोर्गियम नाम दिया गया है वो पूछ रहा है। According to IUPAC nomenclature notation which atomic number element in the periodic table is named seaborgium? बताओ जरा क्या हो जाएगा। ठीक, सिरबोगियम जो है इसका परमाणु क्रमांक कितना है ये पूछ रहा है। बाकी सब चीजें फालतू की हैं, बस ये बताओ सिरबोगियम का परमाणु क्रमांक जो है ये कितना है, बताओ जरा। ठीक, क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका 106। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका 106, तो ये याद रखिएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी के साथ पूना समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? महात्मा गांधी के साथ पूना समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला या करने वाले इनमें से कौन थे? ज्योतिबा फुले, अली बंधु, चितरंजन दास और भीमराव अंबेडकर, है ना। अच्छा एक बात बताओ, ये चारों नाम जो है वो किस किस से जुड़े हैं? ये जो चारों नाम हैं ये किस किस से जुड़े हैं, अगर आपको पता है तो कमेंट में लिखकर बताओ। नहीं, 106 है। आगे देखो, ज्योतिबा फुले, अली बंधु, चितरंजन दास और भीमराव अंबेडकर।
Who among the following had signed the Poona Pact with Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi के साथ पूना पैक्ट जो है वो इनमें से किसने साइन किया है वो आपसे पूछ रहा है, बताओ जरा। तो बच्चे इसके लिए ऐसा नहीं हो सकता ना कि मैं बहुत फास्ट करा दूं, है ना। अब ऐसा भी नहीं हो सकता कि क्वेश्चन के आंसर बता दूं, क्वेश्चन पढ़ूं भी नहीं कि ये देखो क्वेश्चन और इसका आंसर हो गया ये और अब नेक्स्ट, ऐसा भी नहीं कह सकते ना, ना ही कर सकते हैं, दोनों में ही समस्या है, आपको भी पता ही है, है ना। ठीक, हाँ, कब हो जाएगा तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। कब? 1932। कब? 1932, ये याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो ज्योतिबा फुले जो हैं इनके लिए याद रखिएगा ये किससे संबंधित हैं? ये संबंधित हैं सत्य शोधक समाज से। किससे? सत्य शोधक समाज जो है इसके संस्थापक हैं ये। इसके अलावा याद रखिएगा गुलामगिरी इनकी पुस्तक है। क्या है? जो गुलामगिरी है ये इनकी पुस्तक है। अली बंधु जो है इन्होंने किस आंदोलन की शुरुआत की थी? जो अली बंधु हैं इन्होंने किसकी शुरुआत की है, किस आंदोलन की, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने 1923 में, है ना, <clears throat> आ, क्या है, स्वराज पार्टी की स्थापना की है, ये याद रखिएगा, ठीक है। खिलाफत आंदोलन स्टार्ट करने वाले कौन थे? खिलाफत आंदोलन जो है उसको शुरू करने वाले, उसको स्टार्ट करने वाले कौन थे वो बताओ। प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? हाँ <clears throat> आगे देखो, कलासम भारत के निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य की एक नृत्य अनुक्रम है? पूछ रहा है कलासम जो है वो भारत के निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य की एक नृत्य अनुक्रम है, ये आपसे पूछ रहा है, है ना, बताओ जरा। आ, Kalasam is a dance sequence of which of the following classical dance of India? बताओ जरा, डांस सीक्वेंस है इनमें से किसका? हाँ, कलासम, हम्म ठीक, आत्माराम पांडुरंग, ठीक है, रानाडे, एमजी रानाडे, आत्माराम पांडुरंग, ठीक ठीक। बच्चे कोई मतलब ही नहीं ना आपके क्वेश्चन का।
हाँ ठीक, आगे देखो, है ना, कलासम जो है वो इनमें से किसकी नृत्य शैली है? तो याद रखिएगा ये है कथकली की। किसकी? कथकली की, ये याद रखिएगा। अगर मैं कथकली के बारे में बात करूं तो जरा एक बार बताओ, जो कथकली है ये किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? जो कथकली है ये किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है, तो बताओ फटाफट से। ठीक, याद रखिएगा आर्मी अग्निवीर के लिए आपके पास आर्मी बैच है, SSC CGL के लिए आपके पास संकल्प बैच है, झारखंड पुलिस के लिए आपके पास एक स्पेशल बैच है, एएलपी और टेक्नीशियन के लिए आपके पास पायलट बैच है। तो इनके साथ आपको जरूर जुड़ना है। क्या करना है? इनके साथ आपको जरूर जुड़ना है। वस्तु एवं सेवा कर फिल इन द ब्लैंक्स का एक उदाहरण है, किसका? प्रत्यक्ष कर, कर्मचारियों को मुआवजा, अंतरण भुगतान, अप्रत्यक्ष कर। Goods and service tax is an example of direct tax, composition to employees, transfer payment और इनडायरेक्ट टैक्सेस। वस्तु और सेवा कर जो है इनमें से किस प्रकार के टैक्स का एक एग्जाम्पल है वो बताना है। <clears throat> ठीक, बढ़िया, चलिए बहुत अच्छे। क्या हो जाएगा? तो याद रखना ये हो जाएगा आपके अप्रत्यक्ष कर या इनडायरेक्ट टैक्स का। किसका? अप्रत्यक्ष कर या इनडायरेक्ट टैक्स का, ये याद रखिएगा। किसका? इनडायरेक्ट टैक्स का है। ठीक। अच्छा, किस संविधान संशोधन द्वारा यह भारत में लागू किया गया है? सबसे पहला देश कौन सा था जहां पर यह लागू किया गया था? सबसे पहला देश है फ्रांस। ठीक है, भारत में लागू किया गया है आपका 1 जुलाई 2017 से। संविधान संशोधन है इसका 101। जो समिति से संबंधित है वो है विजय केलकर समिति। इसके अलावा एक चीज और जो आपको याद रखनी है वो ये कि सबसे पहले जिस राज्य में ये लागू किया गया है उसका नाम है आपका आसाम, 2016 में। ठीक, और कौन सा मॉडल हमने अपनाया है? तो हमने कैनेडियन मॉडल अपनाया है। जीएसटी के लिए हमने कैनेडियन मॉडल अपनाया है, ये याद रखिएगा। 101 संविधान संशोधन के तहत 279 ए, इसके चलते हमने एक जीएसटी काउंसिल इसका भी गठन किया है, ये याद रखना 279 ए के तहत। ठीक है, ये याद रखना 279 ए है, 279 सिर्फ नहीं है। ठीक, अच्छा, विजयनगर साम्राज्य में व्यापारियों के स्थानीय समुदायों को फिल इन द ब्लैंक्स के रूप में जाना जाता था, इनको किस रूप में जाना जाता था वो पूछ रहा है। कुदिराई, चेट्टिस, राज, बरूस, नरपति और Gajapati. The local communities of traders in the Vijayanagar empire were known as.
कुदिराई चेट्टीस, राचब रूस, नरपति और गजपति। बताओ जरा किस नाम से जानते थे इनको? हाँ 1954, हाँ ठीक है, 1565 में हुआ था। हाँ विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में हुई है, वो ठीक है। इसके लिए सही जवाब क्या हो जाएगा? इसके लिए सही जवाब हो जाएगा कुदिराई चेट्टीस। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका कुदिराई चेट्टीस, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। हाँ हरिहर बुक्का ना वो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। संगम वंश की उन्होंने रीव रखी थी, ये भी सही है, ठीक। आगे देखें, मौर्यकालीन पुस्तक अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? Bindusara, Chandragupta Maurya, Vishnugupta, Bhanugupta. Who compose the book Arthashastra of the Mauryan period? Bindusara, Chandragupta Maurya, Vishnugupta और भानुगुप्त। मौर्यकालीन पुस्तक अर्थशास्त्र की रचना इनमें से की किसने है वो आपको बताना है। बताओ जरा किसने की है अर्थशास्त्र। इसकी तुलना जो है आ, ये की है किस किससे की जाती है? इसकी तुलना की जाती है, एक बुक है पश्चिम की जिसका नाम है प्रिंस, उससे की जाती है। और वो जो बुक है वो मैकियावेली की बुक है ना, उसके राइटर है मैकियावेली। तो जो इसके राइटर है अर्थशास्त्र के चाणक्य, जिनका नाम कौटिल्य या जिनका नाम विष्णुगुप्त भी है, ये तीनों नाम इनके हैं। इनको भारत का मैकियावेली भी कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? भारत का मैकियावेली भी जो है ये कहा जाता है, ये याद रखिएगा। आगे, निम्नलिखित में से किस संगठन के माध्यम से एनी बेसेंट से प्राचीन भारतीय धर्मों, दर्शन और सिद्धांतों के अध्ययन को बढ़ावा दिया? मतलब इनमें से कौन सा एक है जिसने आ, जिसके माध्यम से, जिस संगठन के माध्यम से एनी बेसेंट ने भारत में जो प्राचीन धर्म थे उनको और उसके दर्शन के और उसके सिद्धांतों को बढ़ावा दिया था, वो पूछ रहा है, है ना। कौन से एक संगठन की आ, मदद जो है उन्होंने ली थी, ठीक है बताओ। आर्य समाज, प्रार्थना, परमहंस मंडली और थियोसोफिकल सोसाइटी, ठीक है। हम्म ए नहीं, हाँ ठीक, क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका थियोसोफिकल सोसाइटी। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका थियोसोफिकल सोसाइटी, ये याद रखिएगा। एनी बेसेंट ने भारत में एक आंदोलन स्टार्ट किया था 1960 में, जिसको कहते हैं होम रूल आंदोलन। जिसको क्या कहते हैं? जिसको कहा जाता है आपका होम रूल आंदोलन, ये याद रखिएगा। ठीक है, इनमें से आईएनसी के किस नेता ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, सुचेता कृपलानी और Jawaharlal Nehru. Which of the following Indian National Congress leaders participated in the second round table conference? बताओ जरा। ठीक, दोनों ने की थी, हाँ, पर दोनों के अलग अलग थे, तिलक और एनी बेसेंट दोनों ने की थी। ठीक है, इसमें कौन थे? तो याद रखिएगा ये हो जाएंगे महात्मा गांधी। एक क्वेश्चन ये भी पूछता है कि महात्मा गांधी जब दूसरी गोलमेज कॉन्फ्रेंस के लिए गए थे तो किस जहाज से गए थे? तो याद रखना ये गए थे एस एस राजपूताना से। किससे गए थे? ये गए थे एस एस राजपूताना ना जो है उससे, ये याद रखना। कौन से एक आ, नेता थे जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था वो नेता कौन थे? हाँ, इससे पहले गांधी इरविन पैक्ट हुआ था 1931 में, है ना, जिसमें जो सविनय अवज्ञा आंदोलन चालू किया गया था 1930 में, उसको क्या किया, उसको पॉज किया गया। ठीक है, और उसके बाद ये तैयार हो गए तो ये गए फिर दूसरे गोलमेज सम्मेलन के लिए। वहां से लौट के आए तो हालांकि जब वहां गए थे वहां इन्हें मिला कुछ नहीं, है ना, तो वहां से फिर ये लौट आए। लौट के आने के बाद इन्होंने वापस से जो है आपका जो सविनय अवज्ञा आंदोलन जो रोका था उसको स्टार्ट कर दिया, लेकिन फिर कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि फिर वो उसका जो भी एक कहते हैं ना कि एक रुबाब जो था वो टूट गया, तो फिर उसके बाद कुछ हुआ नहीं। हाँ, कौटिल्य विष्णुगुप्त का हो या चाणक्य का हो, तीनों एक ही है ना। हम्म, आगे देखो, मैंड्रीना किस सिलेंड्रेटा जंतु का सामान्य नाम है? मैंड्रीना जो है वो इनमें से किसका एक सामान्य नाम है वो पूछ रहा है, जिसे नरम ट्यूब के आकार के, मतलब जिसका नरम और ट्यूब के आकार का शरीर होता है, जो बड़े समूहों के साथ रहता है। बताओ जरा किसके बारे में बात कर रहे हैं? बी आर अंबेडकर तीनों में थे, ठीक, बढ़िया, बहुत बढ़िया।
ठीक है, क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ब्रेन कोरल। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका ब्रेन कोरल, ये याद रखिएगा। पंचवर्षीय योजनाओं में योजना अवकाश की अवधि फिल इन द ब्लैंक्स के बीच थी। In the five year plan the period of plan leave was between, पूछ रहा है पंचवर्षीय योजनाओं में जो योजना अवकाश है इसकी अवधि किस से किसके बीच में थी, वो पूछ रहा है, बताओ। ठीक है ना, ये जो योजना अवकाश की अवधि है ये है 1966 से 69 के बीच, 1966 से 69 के बीच है, ये याद रखिएगा। ठीक, आगे देखें, निम्नलिखित में से कौन कर्नाटक में कॉफी के फूलों को खिलने में मदद करता है? इनमें से कौन सी एक वर्षा है जो कर्नाटक में जब कॉफी की खेती होती है तो उसके फूलों को खिलने में मदद करता है? बताओ जरा क्या हो जाएगा। ठीक है ना, उत्तरी पश्चिमी वर्षा, आम्र बौछार, मंजरी बरसण और लू। Which of the following helps in blooming of coffee flowers in Karnataka? बताओ। क्या कहते हैं, कौन सी वर्षा है? क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका मंजरी बरसण। क्या बोलेंगे इसको? कहा जाता है आपका मंजरी बरसण, ये याद रखिएगा। अगस्त 2021 में इनमें से किसने उभरते सितारे फंड को प्रायोजित किया था? अगस्त 2021 में इनमें से किसने उभरते सितारे फंड जो है इसको आ, प्रायोजित किया था या स्पॉन्सर किया था, वो पूछ रहा है, है ना। एग्जिम बैंक और सिडबी ने, ठीक, एचडीएफसी ने, आईसीआईसीआई आईसीआईसीआई ने और आईडीबीआई और एलआईसी ने। बताओ जरा, बहुत अच्छे, बताओ जरा क्या हो जाएगा।
हाँ ठीक, क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा इसके लिए हो जाएगा आपका एग्जिम बैंक और सिडबी। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका एग्जिम बैंक और सिडबी, ये याद रखिएगा। आगे, वर्ष 2015 में 35वें राष्ट्रीय खेल का आयोजन कहाँ हुआ था? बताओ, 35वें राष्ट्रीय खेल का आयोजन क्या हुआ था? ठीक, 2015 में हुआ था और ये क्वेश्चन 2023 में पूछा गया है। ये जो क्वेश्चन है ये आपका 2023 में पूछा गया है, याद रखना। वो महाराष्ट्र वगैरह में ना, ठीक, उसी के नाम है अलग अलग जगह पर। ठीक, ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका केरला में। कहां पर? केरल में, ये याद रखना। यदि ब्याज दर बढ़ती है तो धन की मांग का क्या होगा? अगर ब्याज की दर बढ़ेगी तो धन की मांग का क्या होगा? जैसे अगर आप बैंक के पास लेने जाते हैं कि हमें लोन दे दो एक लाख रुपए का, बैंक कहता है पांच परसेंट का ब्याज लगेगा, ठीक है, तुम कहते हो ठीक है लाओ एक लाख रुपए दो, हम पांच परसेंट का ब्याज भर देंगे। अगली बार बैंक जाते हो लोन लेने की, पांच एक लाख का लोन दे दो, बैंक कहता है दस परसेंट का ब्याज लगेगा, तुम क्या कहोगे, है ना? तुम सोचोगे कि लें या ना लें, कहीं और से व्यवस्था कर लें, पहले तो सस्ता था अब महंगा हो गया है। इसका मतलब क्या होता है? इससे जो धन की मांग हो जाती है इसमें कमी आती है, है ना। इसमें धन के मांग की क्या होती है? धन के मांग की कमी हो जाती है जब ब्याज का दर जो है ये बढ़ता है। आगे, गिद्दा और भांगड़ा भारत के किस राज्य के लोक नृत्य हैं? गिद्दा और भांगड़ा जो हैं वो इनमें से किस राज्य के लोक नृत्य हैं वो पूछ रहा है। बिहार, पंजाब, गुजरात और झारखंड। बिहार, पंजाब, गुजरात और झारखंड कहाँ के हैं ये आपको बताना है, ठीक है। तो गिद्दा और भांगड़ा के बारे में अगर बात की जाए तो याद रखिएगा ये पंजाब के, कहाँ के? पंजाब के लोक नृत्य हैं। जो गिद्दा है ये महिलाएं करती हैं, जो भांगड़ा है वो पुरुष करते हैं। जो गिद्दा है वो महिलाएं करती हैं, जो भांगड़ा है वो पुरुष करते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये थी आपकी आज की क्लास। उम्मीद है क्लास आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो क्लास को शेयर और लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाइए। पेन पेपर लेकर बैठिए, जो कुछ भी नया मिले उसे लिखिए और जो भी आपने लिखा है उसे अपने एग्जाम तक लेकर जरूर जाइए, ठीक है। याद रखिएगा आर्मी अग्निवीर की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए अग्निवीर आर्मी बैच है, सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए संकल्प बैच है, झारखंड पुलिस की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए स्पेशल बैच है, एएलपी और टेक्नीशियन की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए पायलट बैच है, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा मैथ और रीजनिंग के लिए रोज रात आठ बजे एकदम बेसिक से क्लास होती है। आपके अपने अजय सर इस क्लास को कराते हैं। अजय सर आपको बताते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, कैसे आप इन्हें एकदम बेसिक से ट्रिक लगा के और कम से कम समय में जो है सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चंस को। तो अजय सर यहाँ आपको बताते हैं और इंपॉर्टेंट क्लास है, इस क्लास के साथ आपको जुड़ना भी है, ठीक।
अच्छा, ये कुछ लिंक हैं, जैसे ये है ऐप का लिंक, इस पर क्लिक करके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके प्ले स्टोर पे जाके जिस चैट बॉक्स में आप अभी है ना, इसमें ऊपर पिन किया गया है, यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ मिलेगा आपको daily quiz, mock test, important notes, e book और भी बहुत सी सुविधाएं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है। तो इनके साथ जो है आपको मतलब इस ऐप के साथ जुड़ जाइएगा, इसे डाउनलोड कर लीजिए। आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। जिन बच्चों ने हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है वो ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम पर आपकी हर एक क्लास जो इंपॉर्टेंट होती है शेयर की जाती है। जो कुछ भी नया आपके एग्जाम से रिलेटेड है वो आपको यहीं प्रोवाइड कराया जाता है। यह है आपके अपने परिवार SSC maker के यूट्यूब चैनल का लिंक, इसे आपको शेयर करना है अधिक से अधिक, जिससे कि अधिक से अधिक बच्चे जो हैं वो क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। ठीक है, तो याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। और आज की क्लास के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।